रहेगी by Jaiswal coaching centre. Hindi pedagogy class में बेहतरीन लाजवाब 15 क्वेश्चंस करेंगे। इसके पहले आप सभी लोगों को पता होगा, नए एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग, सिलेबस के अकॉर्डिंग, प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्नों के अकॉर्डिंग फाइव क्लास कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका जो है प्लेलिस्ट भी बना दिया गया। आई बटन पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, तो सभी क्लासेज ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेज आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और बाकी हमारी टॉपर नोट्स प्राप्त करने के लिए आपको स्क्रीन पर दिया गया व्हाट्सएप है, तो व्हाट्सएप नंबर कमेंट कर देना है आपको। व्हाट्सएप में पूरा डिटेल मिल जाएगा, टॉपर नोट्स आपको मिल जाएगी, पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगा, जो बेहतरीन प्रिपरेशन में आपको इंप्रूवमेंट के साथ आपको हेल्प करेगा। तो चलिए पंद्रह प्रश्न बहुत ही लाजवाब होने वाले हैं, तो सभी लोग तैयार हो जाइएगा मेरे शिक्षक बंधु, जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना। jaiswal सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। तो ये रहे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रश्न करेंगे और एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों को करेंगे, तो ध्यानपूर्वक आप सभी लोगों को समझना है और फीडबैक भी करना है। तो प्रश्न यहाँ पे दिया गया दोस्तों कि आदर्श हिंदी शिक्षक के लिए आवश्यक क्या होता है। जब आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, शिक्षक बनेंगे, तो एक आदर्श हिंदी शिक्षक बने हैं उसके लिए आवश्यक क्या होगा? व्याकरण का ज्ञान, हिंदी साहित्य का ज्ञान, शुद्ध उच्चारण कराना, यह उपरोक्त सभी mptet varg 2 में आया हुआ प्रश्न है साथियों। तो आदर्श हिंदी शिक्षक के लिए क्या आवश्यक होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं, अगर आदर्श मतलब क्या होता है, एक सही तरीका है, सच्चा। कहते हैं आदर्श मतलब सीधा साधा, जो रूल्स को फॉलो करता हो, पॉजिटिव एनर्जी देता हो, पॉजिटिव चीज़ें साथ में रहता हो, वो आदर्श हिंदी। तो आदर्श हिंदी शिक्षक के लिए आवश्यक जो होता है, व्याकरण का ज्ञान भी जरूरी है, हिंदी साहित्य का भी ज्ञान जरूरी है और शुद्ध उच्चारण कराना नहीं, सर्वगुण संपन्न। उपरोक्त सभी ऑप्शन इधर राइट आंसर। दूसरा प्रश्न जो mptet varg 3 2022 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न था, और प्रश्न क्या पूछा गया था कि प्राइमरी कक्षाओं में पठन शिक्षण का उद्देश्य इनमें से क्या नहीं होगा। ये mptet 2022 में आया हुआ प्रश्न। तो क्या नहीं होगा, निगेटिव आप सभी लोगों को बताना है कि विद्यार्थी पाठ्य पुस्तक अथवा उसके जोड़ की पाठ्य सामग्री को शुद्ध उच्चारण, उचित स्वराघात एवं बलघात के साथ पढ़ सके, या विद्यार्थी उपयुक्त गति से पढ़ सके, प्रश्नों को उत्तर याद करना। तो प्रश्नों को उत्तर याद करना यह निगेटिव हो जाएगा, ये सभी लोग जानते हैं। तो यह प्राइमरी कक्षा में पठन शिक्षण का उद्देश्य नहीं होगा। तो पठन शिक्षण के क्या-क्या उद्देश्य होंगे कि विद्यार्थी बालक बालिकाएं पाठ्य पुस्तक उसके जोड़ की पाठ्य सामग्री को शुद्ध उच्चारण, उचित स्वराघात एवं बलघात के साथ पढ़ सके और विद्यार्थी उपयुक्त गति से पढ़ सके। और इसके साथ साथ साथियों क्या होना चाहिए कि विद्यार्थी अपने स्तर के पाठ्य पुस्तक के अध्ययन से मनोरंजन प्राप्त कर सके। तो इन चीज़ों को समझना है, फीडबैक करना है। आइए जानते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर बहुत अच्छा प्रश्न दिया गया है, सभी लोगों को फीडबैक करना है और कमेंट करना है, बेहतरीन प्रिपरेशन करना है, क्योंकि इस बार 101% एग्जाम को फतेह करना है। अगला प्रश्न है साथियों आपके स्क्रीन पर दिया गया है कि जब भाषा सीखने की प्रक्रिया में बच्चे के दैनिक जीवन की ज़रूरतों से जुड़ी हुई होती है, तो भाषा सीखना सार्थक होता है, भाषा सीखना निरर्थक होता है, भाषा सीखना कठिन होता है, या बच्चों के विशुद्ध मनोरंजन की प्राप्ति होती है। तो आप सभी लोग जानते हैं, सभी लोग ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएँ हैं कि जब भी भाषा सीखने की प्रक्रिया में बच्चे के दैनिक जीवन की ज़रूरतों से जुड़ी हुई होती है, अर्थात वह भाषा सीखने का सार्थक होगा, क्योंकि यहाँ पे बच्चे के दैनिक जीवन से जुड़ी होती है। बच्चे का जो रोजाना देखता है, सुनता है, उनसे जुड़ा हुआ होता है, तो बच्चे ना क्या इंटरेस्ट होगा, बच्चा उस पर, बच्चा क्या करेगा, उस पर सक्रियता होगा, यानी बच्चा जो है सीखना सार्थक हो जाता है, सही होता है। क्योंकि जो चीज़ें आपके आसपास होती हैं वहीं से इर्द गिर्द अगर कोई पूछता है तो बच्चा उनमें इंटरेस्ट लेता है, ठीक है, तो वो चीज़ें सार्थक हो जाती हैं। अगला प्रश्न दिया गया कि हिंदी भाषा में सतत और व्यापक आकलन का उद्देश्य यह जानना होता है। क्या जानना होता है सभी लोग बताइए। ये सी जी टी छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती में पूछा गया प्रश्न है कि हिंदी भाषा में सतत और व्यापक आकलन का उद्देश्य जानना क्या होता है कि बच्चे क्या नहीं जानते, बच्चे किस तरह की त्रुटियां करते हैं, बच्चे कैसे सीखते हैं, बच्चों को अगली कक्षा में प्रोन्नत किया जाए अथवा नहीं। तो आप सभी लोग जानते हैं यहाँ पे राइट, राइट ऑप्शन क्या होगा, सभी लोग कमेंट करिए। हिंदी भाषा में सतत और व्यापक आकलन का उद्देश्य जानना होता है कि बच्चे कैसे सीखते हैं। भाई व्यापक आकलन, सतत आकलन का मतलब क्या होता है? जानना। आकलन करना कैसे जाने कि आकलन किया, चलिए आकलन करते हैं, देखते हैं, या आकलन लगाया जाए, मतलब एक अनुमान। तो उद्देश्य क्या जानना होता है, बच्चे कैसे सीख रहे हैं, इसलिए सतत और व्यापक आकलन जानना जरूरी होता है। इसके बाद आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है भाषाई विविधता क्या होती है। भाषाओं में जो विविधताएं होती हैं वह भारतीय कथाओं का सत्य है, भाषा की कक्षा में एक संसाधन है, बहुभाषिक बच्चों के संज्ञानात्मक विकास की ओर संकेत करती है या उपरोक्त सभी। तो आप सभी लोग जानते समझते हैं कि जब भी भाषाई विविधता की बात की जाएगी अर्थात बहुभाषिक विविधता मतलब बहुभाषिक, विविधताएं मतलब भिन्न भिन्न, तो बहुभाषिक हो जाएगा। भाषा की विविधता यानी मतलब भाषाएं भिन्न भिन्न तो बहुभाषिक कहलाई है। तो एक ही शब्द है, केवल समझना है आपको, इनका कनेक्टिविटी आपको देखना है, किससे जुड़ा हुआ है, शब्दों को थोड़ा मेल मिलाप करना है, आंसर सटीक कर लेना है। तो भाषाई विविधता मतलब क्या हो जाएगा, बहुभाषिक बच्चों के संज्ञानात्मक विकास की ओर संकेत करती है। सी ऑप्शन। बहुत से लोग उपरोक्त सभी कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि भाषाई विविधता में आपका भारतीय कथाओं का सत्य नहीं होगा। भाषा की कक्षा में एक संसाधन है तो एक संसाधन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे विविधता दिया गया है।
ठीक है, तो इन चीज़ों को समझना है, ऑप्शन को समझना है और सटीक आंसर बताना है। अगला प्रश्न भी mptet varg 3 में आया हुआ प्रश्न है कि बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली कक्षा में भाषा शिक्षक को क्या करना चाहिए। जब आपकी नियुक्ति होगी, आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, शिक्षक बनेंगे, अगर कोई बहु, अ, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली कक्षा आपको मिलता है, विद्यालय मिलता है, तो वहाँ पे भाषा के शिक्षक है तो आप क्या करेंगे? मौखिक कौशलों पर बल देंगे, अभिव्यक्तात्मक कौशल पर बल देंगे, परस्पर बातचीत करने का अधिक से अधिक अवसर देना। तो आप सभी लोग जानते हैं अवसर pedagogy में पॉजिटिव माना जाता है, यानी बहु सांस्कृतिक पृष्ठभूमि में वाली कक्षा में भाषा शिक्षक को क्या करना चाहिए, परस्पर बातचीत करने का क्या है, अधिक से अधिक अवसर देना चाहिए। क्योंकि बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली कक्षा है, उसमें भाषा शिक्षक हैं तो आपको अवसर देना चाहिए, बातचीत बच्चे करें, एक दूसरे की भाषा को जाने समझें, ठीक है, संस्कृत को जाने समझें, तो अवसर देना बहुत ज़रूरी है। और अवसर जहाँ भी आपको pedagogy मिले वह पॉजिटिव ही माना जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्नांकित में से कौन सा सिद्धांत भाषा के उद्भव और विकास से संबंधित है? ये mptet varg 2 में आया हुआ प्रश्न है कि कौन सा सिद्धांत है जो भाषा के उद्भव और विकास से संबंधित हो। बिग बैंग सिद्धांत, बिल्ली बिली बैली सिद्धांत, डिंग डोंग सिद्धांत या डिली डैली सिद्धांत। तो मेरे प्यारे मित्र, आप सभी लोग जानते हैं, jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं, हाथ जोड़कर आपका अभिनंदन करते हैं, क्योंकि आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिका हैं, शिक्षक बंधु हैं। तो इनमें से कौन सा सिद्धांत भाषा के उद्भव और विकास से संबंधित होगा? उद्भव विकास मतलब डिंग डोंग सिद्धांत, उद्भव विकास डिंग डांग, तो उद्भव और विकास का संबंध डिंग डांग सिद्धांत से है। इन चीज़ों को नोट करते जाना है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न बहुत ही लाजवाब प्रश्न दिया गया है। क्यों लाजवाब है, आइए जानते हैं, समझते हैं कि पढ़ने को दैनिक जीवन की ज़रूरतों से जोड़ना यह किसी भाषाई कौशल का उद्देश्य है। जी हाँ दोस्तों, जो पढ़ने को जो है दैनिक जीवन की ज़रूरतों से जोड़ना यह किस भाषाई कौशल का उद्देश्य है? श्रवण, लेखन, बोलने का या पठन का। अब देखिए, पढ़ने के दैनिक जीवन करना है तो पढ़ने के लिए दैनिक जीवन, फिर पठन ही कौशल आएगा। पढ़ना मतलब पठन कौशल, तो प्रश्न पर ही उत्तर दिया गया था, केवल हमें समझना था। और इसी प्रकार एग्जाम में प्रश्न पूछते हैं और आप लोगों को यही चीज़ आप हम सिखा रहे हैं, ये चीज़ों को भी आपको नॉलेज रखना है, माइंड की मेमोरी में सेव कर लाना है। इन चीज़ों पर भी आप क्वेश्चन को सही आंसर कर सकते हैं। अगला प्रश्न, गृह कार्य का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? छात्रों को घर पर व्यस्त रखना, पढ़ाए गए पाठ को दोहराने के लिए अवसर देना, सुलेख की योग्यता का विकास करना, संबंधित पाठ में रुचि उत्पन्न करना। अगर एक ऑप्शन में अवसर सब दिया गया है वो भी बच्चों को, तो वो ऑप्शन, अगर कई ऑप्शन में दिया गया तो फिर सभी पढ़ना पड़ेगा कि कौन सा अच्छा होना चाहिए, उस, उस प्रश्न के अकॉर्डिंग कौन सा बेस्ट होगा। तो गृह कार्य का उद्देश्य होता है कि पढ़ाए गए पाठ को दोहराने के लिए अवसर देना, ठीक है, होमवर्क जो दिया जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, छात्रों के शब्द भंडार में वृद्धि करने का उपाय क्या होगा? जब आपकी नियुक्त होगी, आप मान लीजिए हिंदी के अध्यापक अध्यापिका शिक्षक बन गए, अब बच्चों में शब्द भंडार के वृद्धि करना है, मतलब बच्चा कोई भी पचास शब्द बोलता है, दस शब्द बोलता है, उसको शब्द भंडार में वृद्धि करना और शब्द बोल सके बच्चा, समझ सके, हर एक चीज़ कर सके, बोल सके, लिख सके, पढ़ सके, तो शब्द भंडार से मतलब है। यानी अगर बच्चों में, बालक बालिकाओं में शब्द भंडार की वृद्धि करना तो उसके लिए क्या उपाय हो सकता है? उसके लिए शब्दों का उपयोग भी करना पड़ेगा, छात्रों में स्वाध्याय की प्रवृत्ति को भी बढ़ावा देना पड़ेगा और शिक्षक द्वारा अच्छे व नए शब्दों का भी प्रयोग करना पड़ेगा। तो इन तीनों तीनों ऑप्शनों को ध्यानपूर्वक समझना है, फोकस करना है और यहाँ पे डी ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, समझ लेते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही लाजवाब प्रश्न है कि प्रत्येक पाठ के प्रारंभ में क्या होना चाहिए। जब कोई भी पाठ प्रारंभ होता है, एक शिक्षक के तौर पर आप खुद सोचिए क्या होना चाहिए। पाठ का सार, प्रस्तावना, विशिष्ट अभ्यास। तो आप सभी लोग जानते हैं पाठ का सार अंत में होता है, लेकिन प्रस्तावना प्रारंभ में होती है। इंट्रोडक्शन, प्रस्तावना, तो प्रत्येक पाठ में प्रारंभ में क्या होना चाहिए? इंट्रोडक्शन अर्थात प्रस्तावना होना चाहिए। तो ये चीज़ें तो आप सिंपल सी बात है, समझ जाएंगे। अगला प्रश्न है, अधोलिखित शब्द युग्म का सही अर्थ विकल्प चुनना है। अनुलंब और अनुलग्न दोनों अलग अलग हैं। अनुलंब और अनुलग्न इनका सही अर्थ बताना है। ऊर्ध्वाधर समय के अनुसार, ऊपर ऊपरी से जुड़ा हुआ, अनिश्चित या किसी के साथ जुड़ा हुआ, लंबाई के अनुसार या शुभ काल, सभी बताइए। अगर आपको पता है बेहतरीन आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। jaiswal सर आप सभी का अभिनंदन और स्वागत करते हैं। मेरे प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, सभी मित्रों का, सभी शिक्षक बंधुओं का अभिनंदन स्वागत है। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, शिक्षा की जीत होगी तो शिक्षा के लिए आपको अग्रसर होना पड़ेगा। तो अधोलिखित सब सही अर्थ बताना है, अनुलंबन और अनुलग्न। देखिए अनुलंबन, अनुलंब का अर्थ क्या होता है? अनिश्चित। अनुलंब का अर्थ होता है अनिश्चित और अनुलग्न का अर्थ क्या हो जाएगा? अनुलग्न का अर्थ होता है मतलब किसी के साथ जुड़ा हुआ। लग्न मतलब जुड़ा, लग्न मतलब जुड़ा हुआ, ये समझ आइए। आप ये सिंपल साधारण समझिए, कहते हैं ना किसी शादी की लगन लग गई, लगन मतलब हो गया दो रिश्ते जुड़ गए, जुड़ना ही कहलाता है। लग्न मतलब जुड़ना, तो किसी के साथ जुड़ा हुआ मतलब अनुलग्न, अनु मतलब जुड़ा हुआ, साथ में जुड़ा हुआ, तो अनुलग्न हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, विद्यार्थियों में भाषा की रुचि का विकास करने का उपयुक्त उपाय क्या होगा? मान लीजिए आपकी अध्यापक अध्यापिका हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, आपको निर्देश दिया गया प्रचार द्वारा कि बच्चों में जो है भाषा रुचि का विकास का उपयुक्त उपाय बताइए, तो आप क्या बताएंगे? तो बालक बालिका में भाषा की रुचि का विकास करना है तो आप प्राचार्य से अपने क्या उपाय बताएंगे कि विद्यार्थियों को व्याकरण के ज्ञान को बढ़ावा देकर विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तकों को पढ़वाना चाहिए, विद्यार्थियों को मौखिक रूप से अधिकाधिक समझाना चाहिए, या उपरोक्त भी होगा।
तो गलती नहीं करना उपरोक्त सभी ऑप्शन करके, पहले प्रश्न को समझिए, क्योंकि विद्यार्थी बालक बालिकाओं में भाषा की रुचि का विकास करना है तो उसके लिए उप-, उपयुक्त उपाय क्या होगा? विद्यार्थियों को मौखिक रूप से अधिकाधिक समझ-, समझाना चाहिए, मौखिक रूप से। C option is the right answer. और ये शिक्षक भर्ती में आया हुआ प्रश्न है, इसलिए ध्यानपूर्वक आप सोच समझा रहे हैं। अगला, प्राथमिक स्तर पर भाषा अध्ययन में मुख्य तत्व क्या होगा? सभी लोग बताइए, ये आपके लिए संभावित प्रश्न है, एक नंबर कंफर्म करने वाला प्रश्न है, ध्यानपूर्वक समझिएगा। प्राथमिक स्तर पर भाषा अध्ययन में मुख्य तत्व क्या होगा? व्याकरण का उपयोग, शब्द भंडार अभिवृद्धि हो जाएगा, साहित्यिक समझ हो जाएगी या उच्चारण की स्पष्टता हो जाएगी। तो प्राथमिक स्तर पर भाषा अध्ययन में मुख्य तत्व पूछा जा रहा है, तो ये किसकी हो जाएगी? उच्चारण की स्पष्टता हो जाएगी, क्योंकि प्राइमरी लेवल में बच्चा क्या है, शुद्ध उच्चारण सबसे ज़रूरी होता है, और उच्चारण में बच्चा स्पष्टता आ गई है तो सबसे मुख्य तत्व ये होता है, क्योंकि प्राइमरी लेवल की बात करेंगे। और अगला प्रश्न ध्यानपूर्वक समझिएगा। अगला प्रश्न है, वाक्य शिक्षण के लिए यह आवश्यक है कि छात्रों को वाक्य पठन की वाक्य गठन की सामान्य बातों से भली भांति परिचित करा दिया जाए। अर्थ अथवा भाव द्योतन की दृष्टि से वाक्य कितने प्रकार होते हैं? ये शिक्षक भर्ती में आया हुआ प्रश्न है। देखिए सिंपल सी बात है कि अर्थ अथवा भाव द्योतन की दृष्टि से आपको वाक्य के प्रकार पूछा गया है, और वाक्य आठ प्रकार होते हैं। कौन कौन होते हैं सभी लोग कमेंट कर बताइए, जिनको पता है वाक्य के प्रकार जो है अर्थ की दृष्टि से, वो कमेंट करके बताइए। चलिए एक मॉक क्वेश्चन ले लेते हैं जो mptet में आया हुआ प्रश्न है। जी हाँ, ये आपके mptet में आया हुआ प्रश्न है, इसको मॉक क्वेश्चन ले रहे हैं कि भाषा शिक्षण के लिए क्या आवश्यक है कि बहुत शिक्षक बहुत सारी भाषाएं जानता हो, कि भाषा का व्याकरण अच्छी तरह याद हो, कि अलग-अलग संदर्भों में भाषा प्रयोग के अवसर हों, या शब्दार्थ के लिए शब्दकोश का प्रयोग। तो जो चीज़ें हमने बताया, अगर उन चीज़ों को आपको नॉलेज हो गया होगा तो आप लोग अभी आंसर भी दे दिया होगा, एक चुटकी में आपने आंसर दे दिया होगा। तो भाषा शिक्षण के लिए क्या आवश्यक होता है ये आपको कमेंट करके बताना है। साथ ही साथ पंद्रह क्वेश्चन में आपके कितने सही हुए, पंद्रह में से आपका कितना स्कोर हुआ है, ये भी आप लोगों को कमेंट करना है, फीडबैक करना है। बाकी सभी क्लासेस चल रही, प्लेलिस्ट बना दिया गया है, ज्वाइन कीजिए जब भी मन हो, जब भी टाइम मिले, प्रिपरेशन में लग जाइए, क्वेश्चन को देखिए एक दो बार तीन बार, जब भी आपको मन हो देखिए समझिए, क्योंकि इस बार एक सौ एक परसेंट एग्जाम को फतेह करना है, अपने सपने को साकार करना है। उन सभी के ऊपर जो आपके ऊपर प्रश्न उठाते हैं उन सभी को जवाब देना है। और जवाब मुंह से नहीं देना है, अपनी सफलता से देना, अपनी सक्सेस से देना है। आपका जो टारगेट है वो चीज़ अचीवमेंट करके आपको देना है, उससे बड़ा उत्तर, उससे बड़ा जवाब नहीं हो सकता। तो सभी लोग लग जाइए, मन से दिल से जी जान से लग जाइए। इस बार एक सौ एक परसेंट टी टी एग्जाम को फतेह कीजिए, अपने सपने को साकार कीजिए। jaiswal सर आप सभी के हमेशा साथ में हैं और आप लोग फेसबुक इंस्टाग्राम पे इससे जरूर जुड़िए। इंस्टाग्राम पे मैसेज कीजिए, जो भी आपको हो फॉलो बैक मिलेगा, सॉरी आपको मैसेज रिप्लाई मिलेगा।
मैसेज, एक एक मैसेज यहाँ पे रीड हम करते हैं जब भी टाइम मिलता है, सभी को रिप्लाई, रिप्लाई मिलता है। और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कीजिए, जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ है, नोट, सब चीज़ें हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलती है। तो Jaiswal Coaching Center ये आपका अपना टीटी फैमिली है, तो सभी लोग जुड़ जाइए, प्रिपरेशन में लग जाइए। जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।